Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप अच्छे तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे। देखो बोर्ड एग्जाम नजदीक है तो पढ़ाई करते रहो, क्योंकि जैसा कि आपने सोचा है कि मुझे इतने परसेंटेज लाने, तो उसके लिए पढ़ाई एकमात्र तरीका है जिससे आप अच्छे परसेंटेज निकाल सकते हो। तो पूरा सिलेबस ऑलरेडी कंप्लीटेड है हमारा, और जो न्यू बैच चल रहा है उसका भी देखोगे तो पांचवा चैप्टर तक पहुंच गए और दो चैप्टर और खत्म हो जाएगा ये पूरा ज्योमेट्री। ऑलमोस्ट अलजेब्रा भी ऑलमोस्ट खत्म हो गया है। साइंस के चल रहे हैं चैप्टर्स, उसके भी कंटिन्यूस वीडियोस आ ही रहे हैं। और आपको वीडियोस देखना है तो वीडियोस की तो भरमार हमारे चैनल पे है, all the videos are available, तो keep watching, keep studying hard, ठीक है। और साथ ही में कुछ भी प्रॉब्लम है, Instagram है आपके लिए, अ, मुझे डायरेक्ट मेंशन करो, डीएम कर दो, कमेंट सेक्शन है आपके लिए, कमेंट कर सकते हो। टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाना, पीडीएफ्स मिलने वाले हैं, और JR Tutorial का ऐप डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो वीडियो की शुरुआत करेंगे। आपको याद है पिछले लेक्चर में जो हमारा लेक्चर नंबर टू था इस चैप्टर का, Coordinate Geometry हम पढ़ रहे थे, ठीक है, टेंथ स्टैंडर्ड का ज्योमेट्री का। तो Coordinate Geometry में जो हमारा इसके पहले का लेक्चर नंबर टू था उसमें हमने डिस्कस किया था प्रैक्टिस सेट नंबर 5.2, और 5.2 के बहुत सारे क्वेश्चंस हमने सॉल्व किए थे, लगभग छह क्वेश्चंस हमने सॉल्व किए थे। आज इस लेक्चर के अंदर, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे आगे के क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चन नंबर सेवन से हम लोग स्टार्ट करने वाले, और जितने भी चीजें हैं, जैसे कि हमने पिछले लेक्चर में देखा था कि मिड पॉइंट फॉर्मूला क्या होता है, सेक्शन फॉर्मूला क्या होता है और सेंट्रॉइड फॉर्मूला, और ये तीनों के बेस पे हमने एग्जांपल सॉल्व किया था, और आज भी अगेन उसी एग्जांपल्स हम लोग सॉल्व करेंगे उसी फॉर्मूलेस के बेस पे, ठीक है। शुरुआत करें वीडियो की, तो सबसे पहले हम लोग लेंगे हमारा प्रैक्टिस सेट 5.2, और वो क्या है वो हम लोग फटाफट से नजर डालते हैं। तो प्रैक्टिस सेट 5.2 की शुरुआत होगी अगेन क्वेश्चन नंबर सेवन के साथ। आज का वीडियो क्वेश्चन नंबर सेवन से स्टार्ट हो रहा है, ध्यान से देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, सब चीज मैं अच्छे से कराने वाला हूं। ओके, तो सबसे पहले मैं यहां पे ले लेता हूं कलर, हमारा पेन, और क्वेश्चन को समझते हैं क्या बोल रहा है। Find the centroids of the triangle whose vertices are given below. मतलब आपको सिंपली क्या पूछ रहा है, फाइंड द सेंट्रॉइड। तो सेंट्रॉइड पूछ लिया तो ऑब्वियसली सेंट्रॉइड फॉर्मूला लगेगा, दिमाग का खेल है। अगर रेशियो पूछा है तो सेक्शन फॉर्मूला, अगर मिड पॉइंट दिया हुआ है मिड पॉइंट फॉर्मूला, सेंट्रॉइड दिया हुआ है तो सेंट्रॉइड फॉर्मूला, बस और कुछ नहीं। तो यहाँ पे तीन वैल्यू दे रखी है, यहाँ पे एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट, यानी कि तीन वैल्यू दे रखा है। तो ऑब्वियसली ये तीनों का हम लोग मान लेंगे कोऑर्डिनेट्स। ये पहला वाला मान लेंगे हम लोग x one comma y one मान लेंगे, दूसरे वाले को x two comma y two मान लेंगे, और तीसरे वाले को हम लोग x three comma y three मान लेंगे। अब सीधा सीधा लगा देंगे हम लोग by centroid formula, by centroid formula, ठीक है। तो सेंट्रॉइड फॉर्मूला क्या होता है हमारा, x is equal to x one plus x two plus x three divide by three, ठीक है, और y is equal to y one plus y two plus y three divide by three. यही फॉर्मूला है हमारा, यही हमने स्टडी किया था, करेक्ट? आपको याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो यहाँ पे x1, x2, x3 का वैल्यू पता है ना मुझे, x1 का कितना है माइनस सेवन दिया हुआ है, ठीक है, x is equal to x one का माइनस सेवन दिया है, x2 का कितना दिया है टू दिया हुआ है, plus two plus x three का वैल्यू कितना दिया हुआ है यहाँ पे एट दिया हुआ है, डिवाइड बाय थ्री हो जाएगा। फिर y is equal to क्या है, y1 का सिक्स है प्लस y2 का कितना है माइनस टू, ठीक है, plus y three का कितना है यहाँ पे फाइव, डिवाइड बाय थ्री कर दो। अब इसको सॉल्व कर लो, हमारा आंसर चुटकी बजाते ही आ जाएगा। कितना इजी है देख पा रहे हो आप लोग। तो चलो सॉल्व कर लो इसको। तो x is equal to क्या हो जाएगा, माइनस सेवन प्लस टू कितना होता है minus five, minus five plus eight कितना होता है थ्री, तो थ्री डिवाइड बाय थ्री हो गया। y is equal to six minus two four हो जाएगा, फोर प्लस फाइव नाइन, तो नाइन डिवाइड बाय थ्री। ठीक है, अब सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। तो x is equal to three by three मतलब वन, और y is equal to nine by three मतलब थ्री। ठीक है, तो आपका आंसर आ गया x comma y जो सेंट्रॉइड होता है, जिसको हम लोग कैपिटल लेटर G से डिनोट करते हैं, बराबर याद है आपको, capital letter G centroid is nothing but one comma three, this is your final answer. आ गया आंसर, क्लियर। कितना इजी था तो आप देख पा रहे हो, इससे ज्यादा सिंपल एग्जांपल मुझे लगता नहीं कुछ हो सकता है। तो यार आपको बस ध्यान से देखना है, हर एक चीज को समझना है और आपका आंसर जो है वो चुटकी बजाते ही आ जाएगा। क्वेश्चंस का खेल है पूरा, और आपने जो कॉन्सेप्ट सीखा है, जो हमने कॉन्सेप्ट आपको सिखाया है, इसका ही पूरा खेल है। अगर आप ये चीज समझ पा रहे हो तो आपके लिए कुछ है ही नहीं है एग्जाम्पल, इतना ईजी है कि आप सोच भी नहीं सकते। करेक्ट है, चले आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। तो सेम सेंट्रॉइड वाला एक और क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे तीन कोऑर्डिनेट्स दिए हुए, अगेन आपको क्या निकालना है, सेंट्रॉइड का वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले मान लो इसको एक्स वन वाई वन, पहला वाला क्या होगा x one comma y one होगा, दूसरा वाला क्या होगा x two comma y two होगा, और तीसरा वाला क्या होगा x three comma y three होगा। ठीक है, अब इसका हम लोग अगेन सेंट्रॉइड फॉर्मूला लगाएंगे। तो हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे, बाय सेंट्रॉइड फॉर्मूला। क्या है सेंट्रॉइड फॉर्मूला, अगेन क्या है formula, x is equal to x one plus x two plus x three divide by three है, और y is equal to y one plus y two plus y three divide by three है। डाल दो इसमें वैल्यू, जो भी वैल्यूज है वो बस डालना है और सॉल्व करना है, आपका आंसर चुटकी बजाते ही आ जाएगा। ठीक है, अगेन मैं बार बार बोल रहा हूँ चुटकी बजाते, चुटकी बजाते तो नहीं आएगा लेकिन बहुत जल्दी आ जाएगा। ठीक है, चलो अब वैल्यू डालते हैं। तो x का वैल्यू क्या आएगा, x one plus x two plus x three, तो एक्स वन थ्री है आपका, प्लस एक्स टू कितना है देखो फोर है, प्लस एक्स थ्री कितना है देखो इलेवन है, तो ये डिवाइड बाय थ्री हो गया। और y का वैल्यू कैसे निकलेगा, y one कितना है minus five plus y two कितना है हमारे पास थ्री प्लस वाई थ्री कितना है हमारे पास माइनस फोर। ठीक है, डाल दो और कैलकुलेट कर लो। चलो, तो x is equal to what, three plus four seven, seven plus eleven is eighteen, eighteen divide by three हो गया, और y is equal to minus five plus three हो जाएगा minus two, minus two minus four कितना हो जाएगा माइनस सिक्स बाय थ्री। ठीक है, आएगा आंसर, कितना इजीली आएगा देखो, x is equal to यहाँ पे आ जाएगा, उधर लिखने की जरूरत ही नहीं, x is equal to eighteen by three is six, y is equal to minus six by three is minus two, तो आपका आंसर आ गया x is equal to six, y is equal to minus two. तो आप ऐसा लिख सकते हो, दैट इज सेंट्रॉइड जी बोलते हैं जिसको हम लोग, x comma y is nothing but इसके कोऑर्डिनेट्स क्या आ रहे हैं, x का सिक्स है, y का माइनस टू है, मतलब सिक्स कॉमा माइनस टू आ गया आंसर, खत्म। इतना इजी है, देख लो एक बार, आ रहा इजी, कितना इजी है। तो इस तरीके से हम लोग ने सॉल्व कर लिया और इतनी इजी तरीके से इसका आंसर भी जो है वो आ गया है। करेक्ट है कि नहीं, करेक्ट है कि नहीं? आगे बढ़े हम लोग, किस पे जाएंगे अभी, अगले क्वेश्चन पे। अब सीधा सेंट्रॉइड आपको निकालना समझ गया, कितना इजी होता है निकालना, बस फॉर्मूला का खेल है, वैल्यू डालना, कैलकुलेट करना, आंसर आ जाता है। ठीक है, आगे बढ़े, चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपका होगा क्वेश्चन नंबर सेवन, नहीं सेवन तो हो गया, क्वेश्चन नंबर एट होगा। क्वेश्चन नंबर एट देखो, ये क्वेश्चन नंबर एट आ गया।
क्या पूछ रहा है क्वेश्चन में? इन ट्रायंगल एबीसी, एक ट्रायंगल बना लो सबसे पहले, हाथ से बना लेता हूं, चलो एक ट्रायंगल बना लेते हैं हम लोग सिंपल सा। ये ट्रायंगल हो गया, इसका नाम क्या है? एबीसी, तो इसका नाम ए बी सी, ट्रायंगल बना लिया जिसमें जी जो है वो सेंट्रॉइड है, मतलब कहीं ना कहीं जी पॉइंट आएगा, ये आपका क्या होगा? सेंट्रॉइड होगा। ऑब्वियसली बीच में ही आता है कहीं पे, ये हमने देखा हुआ है डायग्राम में। ए का कोऑर्डिनेट, बी का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है और सी का कोऑर्डिनेट निकालने बोल रहा है। तो ए का कोऑर्डिनेट जो है लिख दो सबसे पहले, ए आपको दिया हुआ है minus fourteen comma minus nineteen, ठीक है। बी का कोऑर्डिनेट आपको दिया हुआ है थ्री कॉमा फाइव, ठीक है, और सी का कोऑर्डिनेट जो है मुझे पता नहीं है। तो सबसे पहली बात, और साथ ही में जी का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है यहाँ पे, जी का कोऑर्डिनेट कितना है यहाँ पे साइड में लिख देता हूँ, जी का कोऑर्डिनेट आपको दिया हुआ है कितना, minus four comma minus seven, ठीक है, ये आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो हमें वैल्यू निकालना है, कैसे निकालोगे? पहले तो हमें मानना पड़ेगा, क्या मानना पड़ेगा कि ये ए है तो इसको मैं मान लेता हूं x one comma y one, ठीक है, तो ये एक्स वन वाई वन होगा, तो बी मेरा क्या हो जाएगा, x two comma y two हो जाएगा, और सी मेरा क्या हो जाएगा, x three comma y three हो जाएगा, ठीक है। और जी जो होता है, जो सेंट्रॉइड होता है, वो एक्चुअल में क्या होता है आपका एक्स और वाई होता है, बीच वाला पॉइंट हमेशा एक्स और वाई होता है। तो आपका एक्स और वाई भी बताया आपको, एक्स वन वाई वन पता है, एक्स टू वाई टू पता है, एक्स और वाई पता है, तो एक्स थ्री वाई थ्री निकल जाएगा by using the centroid formula. Again लगा दो यहाँ पे, सेंट्रॉइड है तो सेंट्रॉइड फॉर्मूला ही लगेगा, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे बाय यूजिंग सेंट्रॉइड फॉर्मूला, डाल दो बस। क्या है सेंट्रॉइड फॉर्मूला, ध्यान से देखना बच्चे लोग, अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो आपको बहुत ईजी लगेगा ये। सेंट्रॉइड फॉर्मूला क्या बोलता है हमारा कि x is equal to x one plus x two plus x three divide by three, और y is equal to y one plus y two plus y three divide by three, ठीक है, यही फॉर्मूला है, फॉर्मूला यही है ना। अब इसमें बस वैल्यू डालना है आपको और कुछ नहीं। देखो ध्यान से, वैल्यू कैसे डालोगे, आपको x का वैल्यू पता है, देखो ये x है ना, ये g मतलब क्या होता है सेंट्रॉइड, और इस, इसका मतलब क्या होता है ये x और ये y, तो x और y आपको पता है, x का वैल्यू है माइनस फोर, तो x की जगह पे लिख दो minus four is equal to x one का वैल्यू पता है क्या, देखो x1 का वैल्यू माइनस फोर्टीन दिया हुआ है, x2 का वैल्यू भी दिया हुआ है आपको, x2 का वैल्यू थ्री है, और x3 का वैल्यू एक्चुअल में हमें निकालना है, x3 और y3 निकालना है, तो x3 की जगह पे आप x3 लिखो, नीचे डिवाइड बाय थ्री, ठीक है, comma y is equal to y का वैल्यू पता है आपको, तो y के जगह पे y का वैल्यू लिख दो, y का वैल्यू है माइनस सेवन, तो y के जगह पे माइनस सेवन लिख दिया, y का वैल्यू, y1 और y2 पता है आपको, y1 आपको माइनस नाइनटीन है, ठीक है, प्लस y2 आपको पता है, y2 है फाइव, और y3 मुझे पता नहीं है, तो उसके जगह पे y3 लिखो और नीचे डिवाइड बाय थ्री। ये इतना समझा, कुछ है ही नहीं, सिंपल डाल दिया फॉर्मूले में वैल्यूज लिख दिया। अब इसको सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। देखो three multiply by minus four कितना हो जाएगा दोस्तों, देखो ध्यान से, minus twelve, three multiply by minus four minus twelve is equal to, is equal to minus fourteen plus three कितना होता है, माइनस इलेवन और प्लस एक्स थ्री, तो ये हो जाएगा minus eleven plus x three, समझा, कॉमा दे दो। उसके बाद है minus seven multiply by three कितना हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी वन, यहाँ पे समझा, थ्री सेवन से मल्टीप्लाई हुआ तो ये हो जाएगा minus twenty one is equal to, आगे है लिख दो equal to minus nineteen plus five कितना हो जाएगा, minus nineteen plus five is nothing but minus fourteen, तो लिख दो यहाँ पे माइनस फोर्टीन और आगे है प्लस वाई थ्री, लिख दो यहाँ पे प्लस वाई थ्री। अब इसको सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। देखो तो ये हो जाएगा माइनस इलेवन इधर आ जाएगा तो माइनस ट्वेल्व पहले से ही था, माइनस इलेवन इधर आएगा तो प्लस इलेवन हो जाएगा और इधर पे हो जाएगा एक्स थ्री बचेगा, कॉमा माइनस ट्वेंटी वन पहले से इधर था, माइनस फोर्टीन इधर जाएगा तो प्लस फोर्टीन हो जाएगा और इधर पे अकेला बचेगा वाई थ्री। सॉल्व कर लो, माइनस ट्वेल्व प्लस इलेवन मतलब minus one is equal to x three comma minus twenty one plus fourteen यानी कि कितना हो जाएगा माइनस ट्वेंटी वन प्लस फोर्टीन मतलब इक्कीस में से चौदह गया, कितना बचेगा ट्वेंटी वन में से फोर्टीन माइनस करो सेवन बचेगा, लेकिन बढ़ेगा साइन माइनस है तो माइनस सेवन आ जाएगा, ठीक है, is equal to y three, ठीक है। तो आपका आंसर आ गया x three is equal to minus one और y three is equal to minus seven, ये आपका आंसर आ गया। अब इसको कोऑर्डिनेट के फॉर्म में लिख दो, क्या है सी पॉइंट है ना इसका नाम, सी पॉइंट निकालने बोला था ना, सी के कोऑर्डिनेट निकालने बोला था, तो सी का कोऑर्डिनेट आ गया आपका, सी पॉइंट का कोऑर्डिनेट जो कि आपने एक्स थ्री और वाई थ्री माना था, तो कोऑर्डिनेट्स क्या आ गया, जो कि आ गया minus one comma minus seven, this is your final answer. इतना इजी था, देखो सी के कोऑर्डिनेट निकालने बोला था ना, find the coordinate of C, देखो यहाँ पे आ गया आपका सी के कोऑर्डिनेट जो कि है माइनस वन कॉमा सेवन। कितना इजी था, है कि नहीं दोस्तों, कितना इजी था जो आप देख पा रहे होंगे, मतलब मुझे नहीं लगता है कि इससे इजी एग्जांपल कुछ भी हो सकता है। करेक्ट है, आगे बढ़ जाए, चलिए अगले क्वेश्चन पे। देखो अब मैं एक चीज और सिखाना चाहूंगा आप लोग को कि यार ये सब चीज हम कितना भी मेहनत कर ले सिखा ले, लेकिन जब तक आप खुद का प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक शायद एग्जाम में जो आपने सोचा है मार्क्स निकालने का वो नहीं निकाल पाओगे, क्योंकि हम अपनी तरफ से मेहनत कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये मेहनत आप लोग के लिए कामयाब बनाने की कोशिश कर रहा है और वो मेहनत आपको खुद को भी करना है, सो that आप जब कामयाब बनने का सोच रहे हो तो वो करके भी दिखाओ। तो ये जरूर से प्रैक्टिस करना, बस इतना ही मैं बोलना चाहूंगा, दिल से बोलना चाहूंगा, ठीक है। इतना जो मेहनत हम करते हैं, ठीक है, तो ये मेहनत वेस्ट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आप भी अगर इसका पंद्रह बीस परसेंट भी अगर मेहनत खुद से कर लोगे तो definitely will become a topper, definitely, ठीक है। आगे बढ़े, चले अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्या है अगला क्वेश्चन? क्वेश्चन नंबर नाइन आ गया। देखो क्वेश्चन नंबर नाइन आ गया, सॉल्व करेंगे इसको। ए दिया हुआ है h comma minus six, B दिया है टू कॉमा थ्री, सी दिया हुआ है, मतलब तीन कोऑर्डिनेट दिए हुए हैं, ए बी सी का दिया हुआ है, ठीक है। ट्रायंगल का वर्टाइसेस है, मतलब लिख दो पहले ट्रायंगल बना दो चाहिए तो, अगर आपको ऐसा प्रॉब्लम है तो ट्रायंगल हम बना देते हैं। ये देखो ट्रायंगल बन गया, समझ लो इसके बीच में होगा एक कोऑर्डिनेट जी, ये आपका ए, ये आपका बी, ये आपका सी, ठीक है, समझा। अब ए के कोऑर्डिनेट्स है h comma minus six, B का कोऑर्डिनेट है टू कॉमा थ्री और सी का कोऑर्डिनेट कितना दिया हुआ है, सी का कितना दिया भाई, माइनस सिक्स कॉमा के। और आपको एक चीज पता भी है कि हमारा जो पहला कोऑर्डिनेट होता है वो होता है x one comma y one, ठीक है, कॉमा, ठीक है, ये होता है x two comma y two और ये होता है आपका x three comma y three, समझा। अब बीच वाला पॉइंट ऑब्वियसली क्या होगा, क्या होगा, सेंट्रॉइड होगा जी, और जी का कोऑर्डिनेट यहाँ पे दिया हुआ है वन कॉमा फाइव, मतलब जी का कोऑर्डिनेट वन कॉमा फाइव लोग ने दे रखा है, और जी का कोऑर्डिनेट यहाँ पे साइड में भी लिख सक, लिख, लिख के रख सकता हूँ। जी का कोऑर्डिनेट कितना है, वन कॉमा फाइव दिया हुआ है, यानी कि ये एक्स और वाई होता है ना, एक्स कॉमा वाई होता है ये, तो एक्स का वैल्यू वन है, वाई का वैल्यू फाइव है, इससे हमें ये पता चल गया, ठीक है। अब मैं सॉल्व करूंगा, देखो ऑब्वियसली ट्रायंगल है, सेंट्रॉइड है, तो हम लोग क्या लगाएंगे यहाँ पे, बाय सेंट्रॉइड फॉर्मूला। क्या लगाएंगे हम लोग, बाय सेंट्रॉइड।
फॉर्मूला। क्या है सेंट्रॉइड फॉर्मूला? अगेन देखो कितने बार आ रहा है सेंट्रॉइड फॉर्मूला, क्योंकि ऑलरेडी इसके पहले का जो सेक्शन फॉर्मूला था और जो हमारा ये फॉर्मूला था, कौन सा आपका ये वाला, क्या बोलते हैं उसको, मिड पॉइंट फॉर्मूला, इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी हमने पिछले लेक्चर में सॉल्व किया था। अब इसके ज्यादातर क्वेश्चंस जो है वो सेंट्रॉइड वाले हैं, कोई बात नहीं, करो फटाफट से। X is equal to क्या है formula, x one plus x two plus x three whole divided by three, y is equal to y one plus y two plus y three whole divided by three. यही फॉर्मूला है, बस आपको वैल्यू डालना है, ठीक है। चलो अब क्या करेंगे, इसके अंदर वैल्यू डालेंगे। X का वैल्यू पता है, देखो x का वैल्यू पता है वन, y का वैल्यू फाइव, तो x का वैल्यू वन डाल दो is equal to x one का वैल्यू पता है क्या, x1 का वैल्यू है, ये x1 है ना, x1 का वैल्यू है h, h दिया है, देखो ये x1 है ना, तो आपको x1 का वैल्यू h दिया है, x2 का वैल्यू आपको टू दिया है, प्लस x3 का वैल्यू आपको दिख रहा है माइनस सिक्स दिया हुआ है, ठीक है, होल डिवाइडेड बाय थ्री। Y का वैल्यू आपको पता है, y का वैल्यू दिया है five is equal to y one का वैल्यू कितना है, y one का वैल्यू है माइनस सिक्स, ठीक है, प्लस वाई टू का वैल्यू कितना दिया है, देखो वाई टू, वाई टू का वैल्यू दिया है थ्री और वाई थ्री का वैल्यू जो है वो आपको दिया हुआ है k, ठीक है ना, होल डिवाइडेड बाय थ्री, ठीक है, होल डिवाइडेड बाय, समझा यहां तक, ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। अब इसको सॉल्व कैसे करना है, देखो ध्यान से, ये थ्री इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा थ्री, ठीक है, is equal to, is equal to ये h plus two, two minus six कितना हो जाएगा माइनस फोर, मतलब h इधर ही रहेगा और two minus six minus four, तो h माइनस फोर, तो three is equal to h minus four, इतना समझा। Three multiply by one is three is equal to h और ये two multiply by minus six, two plus minus six is minus four, तो ये हो जाएगा three is equal to h minus four, ठीक है, ये आपको समझा। अब नेक्स्ट यहाँ पे दिया है फाइव, तो three multiply by five is fifteen, तो ये हो जाएगा फिफ्टीन इज इक्वल टू, ठीक है, fifteen is equal to minus six plus three plus k, तो माइनस सिक्स प्लस थ्री कितना होता है, माइनस थ्री होता है, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस थ्री और प्लस के, समझा। सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। देखो माइनस फोर इधर जाएगा तो थ्री इधर ही है, माइनस फोर इधर आएगा तो प्लस फोर हो जाएगा, इज इक्वल टू एच हो जाएगा। यहाँ पे फिफ्टीन पहले से ही है, माइनस थ्री इधर आएगा तो प्लस थ्री हो जाएगा और इधर पे के अकेला बच जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा h is equal to three plus four is seven और k is equal to fifteen plus three is eighteen, तो आपका आंसर आ गया h is equal to seven, k is equal to eighteen. यही निकालने पूछा था ना, find the value of h and k। आपको क्या पूछा था, h और k का वैल्यू निकालो, निकाल लिया कितना आसानी से, मुश्किल से एक मिनट दो, दो मिनट लगा होगा, आप इसका आंसर निकाल सकते हो। तो ऐसे कई सारे क्वेश्चंस आते हैं, एच के ऐसे वाले क्वेश्चंस तो इंपॉर्टेंट होते हैं, और बच्चा ये क्वेश्चन जब देखता है तो डर जाता है, तो डरना तो बिल्कुल नहीं है, बहुत ईजी होते हैं, बस आपको जो मेथड पता है, जो आपको फॉर्मूला पता है, वो डालो और सॉल्व करो, आएगा आंसर। क्यों नहीं आएगा आंसर? अगर आपको फॉर्मूला पता है, आपको मेथड पता है, तो डाल के सॉल्व तो करो एक बार, देखो आंसर क्यों नहीं आता है, आएगा बिल्कुल, ठीक है। तो h is equal to seven और एटीन आ गया आपका आंसर। चले आगे बढ़ जाए, जो कि है हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर क्या है भाई, क्वेश्चन नंबर टेन आ गया, चलो कोई बात नहीं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है समझो, find the coordinates of the point of the trisection. ये वर्ड दिख रहा है ट्राइसेक्शन, आपने इसके पहले सेक्शन देखा, तो सेक्शन का मतलब क्या होता है, कोई भी दो एक लाइन है और कोई भी एक पॉइंट ने इसको डिवाइड कर दिया दो हिस्सों में, तो ये एक हिस्सा ये दूसरा हिस्सा, ये एक हिस्सा ये दूसरा हिस्सा। लेकिन ट्राई सेक्शन का मतलब क्या होता है कि अगर मेरे पास एक लाइन है तो ट्राई सेक्शन मतलब ऐसे पॉइंट्स आएंगे जो इस लाइन को तीन हिस्से में डिवाइड करेंगे। ट्राई सेक्शन, ट्राई मतलब तीन, तो तीन हिस्से में डिवाइड करना मतलब, मतलब मेरे बीच में दो पॉइंट आ जाएंगे ऐसे, तो ये हो गया एक हिस्सा, दो हिस्सा, तीन हिस्सा, समझा। तो पहले में सिर्फ एक ही पॉइंट आता था, अब यहाँ पे दो दो पॉइंट आएंगे, पी आएगा और साथ में क्यू भी आ जाएगा, समझा। वही कॉन्सेप्ट है पूरा, वापस पढ़ाता हूं, टेंशन मत लेना। देखो यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ेंगे फिर से, तो trisection of the line segment AB, तो एबी करके एक लाइन दिया हुआ है, सबसे पहले ड्रॉ कर लो, ये ए से लेके बी तक का आपको एक लाइन दिया हुआ है। ए का वैल्यू दिया हुआ है टू कॉमा सेवन, बी का वैल्यू दिया हुआ है minus four comma minus eight, ठीक है, यहां तक समझा। अब आपको क्लियरली, क्लियरली क्या बोल के रखा है, क्वेश्चन पढ़ रहे हो अगर आप ध्यान से, तो ये बोल रहा है कि ट्राई सेक्शन में ये क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है, ट्राई सेक्शन में ये चीज डिवाइड हो रहा है, ठीक है, करेक्ट है। अब देखो यहां पे एक सेकंड, ठीक है, अब देखो यहाँ पे ट्राई सेक्शन में डिवाइड हो रहा है, मतलब यहाँ पे कहीं पे एक यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा और एक यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा, तो इसका नाम मैं रख देता हूं पी, इसका नाम मैं रख देता हूं क्यू। तो अब ये तीन हिस्सों में डिवाइड हो गया, एपी, पीक्यू और क्यूबी, ठीक है, तीन हिस्सों में डिवाइड हो गया। तो अब मैं क्या करूंगा ना, ये तीन हिस्सों में डिवाइड तो हो गया, लेकिन मुझे इसका वैल्यू, इसका वैल्यू, इसका वैल्यू पता ही नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे तो दो दो अननोन चीज आ गया ना, तो दो दो अननोन चीज आ गया, एक अननोन रहता तो पी का कोऑर्डिनेट हम लोग यहाँ पे सेंट्रॉइड फॉर्मूला लगा के, नहीं सेंट्रॉइड नहीं, क्या बोलते हैं उसको, सेक्शन फॉर्मूला लगा के निकाल लेते हैं। यहाँ पे ना तो रेशियो दिया है ना तो सेक्शन दिया है, मतलब कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो करना क्या है ऐसे केस में, क्या करना है, जब भी आपको तीन सेक्शन वाला आया, ट्राई सेक्शन वाला आया, फोर सेक्शन भी आता है जिसको हम लोग बोलते हैं फोर इक्वल पार्ट वाला, फाइव कॉन्ग्रुएंट लाइन वाला भी आता है, तो टेंशन मत लेना, बहुत इजी होता है। बस करना क्या है, आपको पहले मानना है लेट। क्या मानोगे, सबसे पहले एक डायलॉग आपको लिखना पड़ेगा। क्या मानोगे कि सबसे पहले हम लोग मान लेंगे कि लेट कि जो हमारा एपी का जो डिस्टेंस है ये वाला और पीक्यू का और क्यूबी का जो डिस्टेंस है, let AP is equal to, is equal to this value that is PQ, ठीक है। तो एपी का वैल्यू, ठीक है, एपी का वैल्यू, पीक्यू का value is equal to QB का वैल्यू, ये तीनों जो डिस्टेंस है इसको मैं मान लेता हूं एक्स। क्या मान लिया कि लेट एपी का value is equal to PQ का value is equal to QP, क्योंकि अगर ये ट्राई सेक्शन हो रहा है तो तीनों सेक्शन इक्वल होंगे, ऐसा हम मान के चलते हैं, ठीक है। तो इज इक्वल टू मैंने एक्स मान लिया, तो ये भी एक्स होगा, ये भी एक्स होगा, ये भी एक्स होगा, समझ में आ रहा है, ये तीनों का वैल्यू क्या होगा, एक्स होगा। अब मैं यहां पे क्या बोल सकता हूं कि अगर मैं सिर्फ इतना लूं, ये जो एपी का जो डिस्टेंस है इतना लूं, और ये जो बचा हुआ डिस्टेंस है पी से लेके बी, इसको मैं एक रेशियो निकालने की कोशिश करूं, तो एपी बाय पीक्यू क्या हो जाएगा, तो एपी का वैल्यू कितना है एक्स, और पीबी जो है, पी से लेके बी जो है ये है पीक्यू प्लस क्यूबी, यानी एक्स प्लस एक्स, समझ रहा है? ये हम लोग क्यों कर रहे हैं पता है? ये हम लोग बस लॉजिक लगा रहे हैं कि हमारा कुछ तो एक रेशियो आ जाए हमारे पास, क्योंकि हमको रेशियो पता ही नहीं है ना कि समझ लो ये पी और क्यू का जो पॉइंट डाल दिया तो ये वाला और ये वाला और ये वाला, इसके बीच में रेशियो क्या है, या फिर एपी में और पीबी में एक रेशियो क्या है, वो मुझे पता ही नहीं है। तो एक रेशियो तो निकालना पड़ेगा। तो मैं क्या मानता हूं कि मेरा जो ये पी पॉइंट है, ये एपी का मतलब एक ऐसा पी पॉइंट है, ये क्यू को मैं थोड़ा बाजू में रखता हूं, ये क्यू को मैं भूल जाऊंगा थोड़ी देर के लिए, मैं ये क्यू को भूल जाता हूं। तो मेरे को ऐसा मानना है कि ये जो एबी लाइन है उसके बीच में ये पी पॉइंट आ गया, तो ये क्या हो गया, दो हिस्सों में डिवाइड हो गया, ये एक, एक ये हिस्सा और एक ये हिस्सा, सेक्शन फॉर्मूला लगेगा यहाँ पे, ठीक है, ऐसा हम लोग मान के चल रहे हैं। तो ये एक हिस्सा एक्स है और नीचे वाला दो एक्स है, मतलब एक्स प्लस एक्स, तो ये हो जाएगा एक्स अपॉन टू एक्स, इसमें एक्स और एक्स गेट्स कैंसिल, तो ये बचेगा वन बाई टू। तो आपका आंसर कितना हो गया, एपी बाई पीबी का वन बाई टू आ गया। मतलब इन शॉर्ट समझ पा रहे हो, ये एपी का वैल्यू वन और पीबी का वैल्यू कितना टू, ठीक है, एपी का वैल्यू वन, पीबी का वैल्यू टू, समझा। तो रेशियो हमको मिल गया वन बाई टू वाला, यानी कि एपी रेशियो पीबी का जो वैल्यू आ गया वो वन रेशियो टू आ गया। ये हमें काम आएगा, जैसे एम और एन का वैल्यू होता है वो हमें ऐसे काम आएगा। कैसे काम आएगा, थोड़ा सा आपको यहाँ पे ध्यान देना है, ठीक है, आप बिल्कुल अच्छी तरीके से ध्यान देना। अब, अब आपको एकदम अच्छी तरीके से ध्यान देना है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा जो सेक्शन फॉर्मूला है वो हम लोग लगाते हैं, ठीक है। तो ये हम लोग लगाते हैं, क्योंकि किसमें लगाएँगे, एपी में, ठीक है, ए पी और बी में। देखो ए पी और बी में, ये क्यू को हमने थोड़ी देर के लिए निग्लेक्ट किया है, क्यों बताता हूं रीजन। तो ए पी बी में हम लोग लगाएँगे बाय सेक्शन फॉर्मूला। क्या लगा रहे हैं हम लोग, देखो यहाँ पे बाय सेक्शन फॉर्मूला यहाँ पे लगा रहे हैं। तो मुझे एक बात बताओ, सेक्शन फॉर्मूला क्या होता है, क्या होता है, फॉर्मूला डाल दो यहाँ पे, क्या होता है section formula, that is x is equal to m x two plus n x one divide by m plus n होता है, comma y is equal to m y two plus n y one divide by m plus n होता है। ये फॉर्मूला आपको पता है, याद है, ठीक है, यहां तक कोई परेशानी नहीं, यहां तक समझ में आ रहा है। अब इसमें वैल्यू मुझे जो पता है डाल दो, एक्स का वैल्यू पता है क्या मुझे, एक्स मतलब क्या होगा, ये बीच वाला पॉइंट जो पी है इसके कोऑर्डिनेट होंगे एक्स कॉमा वाई, बराबर, ये उसका कोऑर्डिनेट होगा। तो एक्स का वैल्यू पता है क्या, नहीं पता है, वो तो फॉर्मूला निकालना है ना, find the coordinates of the point of trisection, मतलब ट्राइसेक्शन का पॉइंट क्या है, पी और क्यू, तो पी और क्यू हमने एक्स्ट्रा डाला है, तो ये पी और क्यू का ही वैल्यू निकालना है हम लोग को, समझ में आ रहा है। तो पहले पी का वैल्यू निकलेगा तो एक्स का वैल्यू निकलेगा, यानी x is equal to यहाँ पे एम एक्स टू, एम क्या है मेरे लिए, ये आपका एम होगा, ये आपका एन होगा, तो ये एम और ये एन हो गया, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे m का वैल्यू वन है और n का वैल्यू टू है, तो m का वैल्यू है वन, x2 का वैल्यू मुझे पता है क्या, बिल्कुल पता है। देखो यहाँ पे कैसे, कैसे पता है, ये आपका x1 है, ये आपका y1 है, ये आपका x2 है, ये आपका y2 है, तो जो वैल्यू पता है वो डाल दो ना यार, देखो कितना इजी है यार ये। देखो क्या है formula, m x two plus n x one, तो एक्स टू कितना है हमारे पास, माइनस फोर डाल दिया, plus n y one, n का वैल्यू कितना है, एन का वैल्यू है टू और वाई वन का वैल्यू कितना है हमारे पास, तो देखो y one y one y one seven है, डाल दिया, और अपॉन एम प्लस एन, तो एम कितना है one plus two, comma y is equal to, y is equal to ये फॉर्मूला एम वाई टू, तो एम का वैल्यू वन है, वाई टू का वैल्यू कितना है देखो माइनस एट डाल दिया, plus n y one, n कितना है टू, वाई वन कितना है, वाई वन कितना है देखो सेवन डाल दिया, upon m plus n यानी वन प्लस टू। यहाँ तक समझ रहा है? अब इसको सॉल्व करना है और कुछ नहीं। X is equal to one minus four minus four, two multiply by seven is fourteen, divide by divide by one plus two is three, comma y is equal to one minus eight, one multiply by minus eight कितना होता है minus eight plus two multiply by fourteen is two, seven is fourteen. ठीक है, समझ में आ रहा है? एक सेकंड रुक जाओ। एक्स वन का वैल्यू कितना है, टू है ना, हाँ। M x two one multiply by minus four है बराबर, और n y one two multiply by x one कितना है, टू है, यहाँ पे टू आएगा, गलती से हमने लिखा, अच्छा हुआ मैंने पहले ही देख लिया, नहीं तो पूरा मिस्टेक हो जाता है। यहाँ पे टू आएगा ना, मैंने गलती से वाई वन का वैल्यू लिख दिया, two multiply by two is four, ठीक है, तो यहाँ पे सिर्फ फोर आएगा। ठीक है, अब सॉल्व कर लो इसको, ये हो जाएगा थ्री। तो x is equal to minus four plus four is zero, zero by three, यहाँ पे y is equal to minus eight plus fourteen is equal to fourteen में से एट कितना बचता है, सिक्स बचता है, करेक्ट है, सिक्स अपॉन थ्री हो जाएगा। तो इसका आंसर आ जाएगा x is equal to zero, y is equal to two. तो देयरफॉर आपका कोऑर्डिनेट आया किसका, x कॉमा वाई का कोऑर्डिनेट आया, वो भी किसका कोऑर्डिनेट है, ये p का कोऑर्डिनेट है। तो p का जो कोऑर्डिनेट है x कॉमा वाई, इसका वैल्यू आ गया जीरो कॉमा टू। यहां तक समझा, हमने एक कोऑर्डिनेट निकाल लिया, p का वैल्यू जो है वो हमने निकाल लिया। समझ में आ रहा है कि हमने p का जो वैल्यू है वो निकाल लिया जीरो कॉमा टू। एक और चीज हमें निकालना है, क्या निकालना है, q का वैल्यू। तो अब p का काम खत्म, अब आपको सिर्फ इतना फोकस करना है, ये P से लेके Q तक का पॉइंट फोकस करना है। दिमाग लगाओ, ये P से लेके Q, सॉरी क्या नाम है इसका, B, ठीक है। अब मैं क्या कंसीडर करूंगा, कंसीडर, कलर चेंज करता हूं पहले, यहां पे क्या लिखता हूं देखो ध्यान से। अब मैं लिखूंगा यहां पे कंसीडर ओनली, क्या कंसीडर कर रहा हूं, P Q B, consider P Q B, P Q B consider करूंगा। तो पी क्यू बी में अगर आप देखोगे, पी क्यू बी में अगर आप देखोगे तो Q इस P और B का मिड पॉइंट हो जाएगा। तो हम लोग मिड पॉइंट फॉर्मूला लगा सकते हैं, Q लगा सकते हैं, बिंदास लगा सकते हैं। Q का मुझे वैल्यू पता नहीं है, इसका वैल्यू पता है, और अब P का तो वैल्यू पता चल ही गया। तो ये मेरा हो जाएगा एक्स वन वाई वन, ये मेरा एक्स टू वाई टू है, और ये Q का फॉर्मूला मिड पॉइंट लगा के निकाल सकते हैं। तो चलो निकालते हैं, चलो ध्यान देना, निकालेंगे तो हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे, बाय मिड पॉइंट फॉर्मूला। क्या है mid point formula? Mid point formula क्या बोलता है कि x is equal to x one plus x two divide by two और y is equal to y one plus y two divide by two. देखो खेल क्या है, खेल क्या हो रहा है, खेला होबे, खेला होबे हो रहा है यहाँ पे। देखो तो x मुझे पता नहीं है, मतलब एक्चुअल में हम लोग किसका निकाल रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे q का निकाल रहे हैं। अब यहाँ पे q का मेरे लिए क्या है, x कॉमा वाई है, q का वैल्यू का मतलब है x कॉमा वाई, तो x मुझे पता नहीं है, ठीक है, तो x मुझे पता नहीं है तो x वैसी का वैसे ही रहेगा, लेकिन x1 मुझे पता है, मेरे लिए x1 क्या हो जाएगा, अब ये वैल्यू जो होगा, ये मेरा p का वैल्यू क्या हो जाएगा, x1 comma y1 हो जाएगा, ये मेरा x2 comma y2 हो जाएगा, समझ में आ रहा है, और ये मेरा x और y हो जाएगा, समझ रहा है। तो x1 y1 मतलब p का वैल्यू, तो p का वैल्यू क्या है मेरे पास 0 कॉमा टू, तो ये मेरे लिए x1 है, ये y, y1 है, तो यहाँ पे चाहिए x1 plus x two, मतलब ये x1 0 प्लस x2 कितना है, b का वैल्यू, b का किधर वैल्यू है, b का वैल्यू ये माइनस फोर, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका x2 divide by two. देखो पूरा नॉलेज का खेल है, कॉन्सेप्ट का खेल है। Y का वैल्यू, y का वैल्यू निकालना है तो y1 प्लस y2, तो y1 क्या है इसमें, इसमें y1 क्या है, y1 p का y1, p का y1 ये है 2, तो आ जाएगा 2 प्लस, देखो यहाँ पे ध्यान से, और y2, y2 क्या है, y2 b का y2 होना चाहिए, तो b कौन है, b कौन है, b ये है, b का y2 कितना है माइनस एट, तो यहाँ पे डाल दो minus eight whole divide by two. इसको बस आपको सॉल्व करना है और आपका आंसर चुटकी बजाते ही आ जाएगा। तो zero plus minus four is minus four by two, y is equal to two minus eight is minus six by two. Solve कर लो, आपका आंसर आ गया x is equal to minus two, y is equal to minus three. तो ये किसका कोऑर्डिनेट निकाल रहे थे आप, q का, तो q का कोऑर्डिनेट आ गया आपका x कॉमा y, जो कि आ रहा है आपका minus two comma minus three. This is your final answer. आपने आंसर निकाल दिया। P का वैल्यू जीरो कॉमा टू, Q का वैल्यू आ गया minus two comma minus three. This is your final answer. Correct है। तो कोऑर्डिनेट्स ऑफ Q भी निकाल दिया। कितना आसानी से आप लोग निकाल पा रहे हो और कितना इजी तरीके से निकाल पा रहे हो, ये खुद ही आप देख पा रहे हो। करेक्ट है, क्लियर है, मजा आ रहा है कि नहीं, जरूर से कमेंट करना। बहुत अच्छी तरीके से हम लोग पढ़ा रहे हैं, बहुत अच्छी तरीके से इसको कॉन्सेप्ट को पूरा हमने समझा के दिया है। तो बस एक बार देख लो कैसे हमने सॉल्व किया है, क्या क्या लॉजिक हमने लगाया है, पूरा कॉन्सेप्ट का खेल है और ये इतना इजी एग्जाम्पल होता है। और देखो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, तीन सेक्शन वाले, चार सेक्शन वाले आते हैं, ठीक है, ध्यान से देखना, मजा आएगा, ठीक है, समझ में आ गया। अब चलते हैं हमारे एक आखिरी क्वेश्चन पे, जो कि है क्वेश्चन नंबर 11। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, फिर आज का वीडियो समाप्त करेंगे और क्वेश्चन नंबर 12 आपके लिए होमवर्क होगा, ठीक है। चलो, ए दिया हुआ है माइनस फोर्टीन माइनस टेन, ठीक है, बी दिया हुआ है, ठीक है, is given, find the coordinates of the point which divide the segment AB into four equal. देखो नाम लिया और शैतान हाजिर। <laughs> हमने अभी बात की थी, ट्राई सेक्शन वाला आता है, फोर सेक्शन वाला भी आता है। देखो फोर सेक्शन वाला भी आ गया। फोर इक्वल पार्ट में डिवाइड करना है। तो सबसे पहले एक लाइन है मेरा ए बी नाम का, तो एक स्ट्रेट लाइन खींचो सबसे पहले, अच्छा एकदम समझ लो कि आपका एक स्ट्रेट लाइन है। क्या नाम है इसका, ए और बी। ये ए बी नाम है। ए का वैल्यू दिया हुआ है उन्होंने minus fourteen comma minus ten और बी का वैल्यू उन्होंने दे रखा है सिक्स कॉमा माइनस टू, ये देके रखा है उन्होंने। अब बोला है कि ये जो लाइन सेगमेंट है ये चार इक्वल पार्ट में डिवाइड करना है। तो चार इक्वल पार्ट में डिवाइड कब होगा, जब इसमें तीन पॉइंट बनेंगे। तो एक पॉइंट यहां पे बना दो, एक पॉइंट यहां पे बना दो और एक पॉइंट यहां पे बना दो। तो आगे आपका चार हिस्सा, एक हिस्सा, दो हिस्सा, तीन हिस्सा, चार हिस्सा। नाम कुछ भी दे सकते हो, मैं रख देता हूं पी, क्यू और आर। मैंने तीन नाम दे दिया, पी क्यू आर दे दिया, ठीक है। तो यहाँ पे चार हिस्सों में ये डिवाइड हो गया। तो मुझे एक बात बताओ, ये जो क्यू बनेगा, ये जो क्यू बना होगा ये एक्चुअल में आधा है, तो मतलब यहाँ पे Q is mid point, Q is mid point, ठीक है। अब क्यू मिड पॉइंट है तो कैसे दिखेगा ये पॉइंट, ये लाइन कैसे दिखेगा, ये आपका ऐसा दिख रहा होगा, ठीक है। टुकड़े टुकड़े में लेना है ना, सबका वैल्यू निकालना है, पी का वैल्यू, क्यू का वैल्यू, आर का वैल्यू, सबके वैल्यूज निकालने हैं हमें। तो सबसे पहले तो मैं क्यू का वैल्यू निकालूंगा क्योंकि ये मिड पॉइंट है और मिड पॉइंट फॉर्मूले से हम लोग इजीली निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे समझ लो, मैं मान लेता हूं ये ए होगा, ये बी होगा और बीच में एक पॉइंट होगा क्यू। तो मैंने सिर्फ पी और आर को थोड़ी देर के लिए निगलेक्ट किया, सिर्फ ए, क्यू और बी ले रहा हूं मैं। अब इसमें मिड पॉइंट फॉर्मूला लगा दो, ठीक है। इसमें मेरा ये हो जाएगा एक्स वन वाई वन, ये हो जाएगा एक्स कॉमा वाई और ये हो जाएगा x two comma y two. Value सब पता है मुझे, बस इसमें डालना है और सॉल्व करना है। तो हम लोग लगाएंगे बाय मिड पॉइंट फॉर्मूला, लगा दो मिड पॉइंट फॉर्मूला। क्या होता है mid point formula? That is x is equal to x one plus x two divide by two और y is equal to y one plus y two divide by two, यही होता है। डाल दो इसमें, चलो वैल्यू डालते हैं इसमें। X का value x one plus x two, x one कितना है ए का, ए का वैल्यू एक्स वन है ना, ये माइनस फोर्टीन, और एक्स टू कितना है बी का सिक्स, तो ये हो जाएगा माइनस फोर्टीन और ये सिक्स, तो minus fourteen plus six divide by two, समझा? Y is equal to y one और वाई टू, वाई वन कितना है ये वाई वन, ए का वाई वन, ए का वाई वन ये है माइनस टेन, ठीक है, प्लस वाई टू कितना है, वाई टू कितना है बी का वाई टू, तो बी का वाई टू माइनस टू है, डाल दिया, डिवाइड बाई टू, सॉल्व कर लो, आपका आंसर जस्ट आ गया। देखो x is minus fourteen plus six minus eight divide by two, तो x is equal to minus eight divide by two और y is equal to क्या हो जाएगा, देखो minus ten minus two minus twelve divide by two, तो माइनस ट्वेल्व डिवाइड बाय टू। समझ में आ रहा है कि नहीं? बहुत ईजी जा रहे हैं हम लोग, बहुत ज्यादा ही ईजी जा रहे हैं, ठीक है ना, कोई बात नहीं, चलो ग्रीन ले लेता हूँ, ग्रीन ले लेता हूँ। देखो तो x is equal to minus eight by two यानी माइनस फोर और y is equal to minus twelve by two मतलब माइनस सिक्स, तो आपका आंसर आ गया। ये x और y किसका आया, x और y किसका आया, ये q का आया, तो आपका q कोऑर्डिनेट आ गया, q का कोऑर्डिनेट x कॉमा y जो हमने माना था इसका कोऑर्डिनेट आ गया minus four comma minus six. ये आपका एक आंसर आपने निकाल लिया, समझा? यहां तक समझ में आ गया होगा आपको, कोई परेशानी बिल्कुल नहीं हुई होगी, समझ में आ गया दोस्तों। अब यहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट आएगा, ट्विस्ट क्या आएगा, हमने सिर्फ Q निकाला अब तक, ये जो Q वैल्यू है वो हमने निकाल दिया, लेकिन हमको P भी निकालना है, R भी निकालना है। तो मुझे एक बात बताओ, अब आपको Q का वैल्यू पता चल गया, ये Q का वैल्यू जो है आपको पता चल गया है और A का वैल्यू पता है, तो अब सिर्फ इतना लूंगा, A, P और Q लूंगा तो P इसका मिड पॉइंट बन जाएगा और P पे वापस से मिड पॉइंट फॉर्मूला लगा के निकाल सकता हूँ P का वैल्यू, बिल्कुल निकाल सकता हूँ। तो चलो निकालेंगे। तो अब मैं कंसीडर करूंगा, कंसीडर किसको कंसीडर करना है हम लोग को, A, P और Q। तो A, सॉरी, कंसीडर किसको करना है, एक लाइन को जो कि है A, बीच में है P और ये है Q, ठीक है। इसमें अब जो P होगा वो मेरा बन जाएगा X और Y, और ये बन जाएगा आपका A वाला x1 y1 और ये Q वाला बन जाएगा x2 y2, समझा? x2 y2 बन गया, समझ में आ रहा है? देखो बस और कुछ नहीं है, सॉल्व करो बस, आ गया आंसर। सॉल्व कर लो, formula by mid point formula लगा दो, बाय मिड पॉइंट फॉर्मूला थोड़ा छोटा लिख रहा हूं आप लोग समझ जाओगे, ठीक है ना। x is equal to x one plus x two divide by two again लगेगा, y is equal to y one plus y two divide by two लगेगा। तो उसमें x का वैल्यू निकालना है, तो एक्स वन कितना है, एक्स वन मेरे लिए a का एक्स वन है, तो a का एक्स वन कितना है माइनस फोर्टीन, सब वैल्यू पता है मुझे, माइनस फोर्टीन डाल दो, प्लस एक्स टू कितना है, देखो एक्स टू क्या है इसमें, एक्स टू ये है क्यू का एक्स टू, तो क्यू किधर है, क्यू अभी अभी निकाला आपने, क्यू का एक्स टू, क्यू का एक्स टू, एक्स टू मतलब एक्स वैल्यू ना, Q का x2, Q को मैंने x2 माना है, तो जो x रहेगा वही उसका x2 रहेगा, तो इसके लिए x क्या है माइनस फोर, तो यहाँ पे आ जाएगा minus four divide by two. फिर y is equal to y one plus y two, तो y one मेरे लिए a का वैल्यू है, तो a का y का वैल्यू माइनस टेन है, तो माइनस टेन आ गया, और y to मेरे लिए क्या है q का वैल्यू, तो q का वैल्यू y to है माइनस माइनस सिक्स, यहाँ पे लिख दिया डिवाइड बाय टू, सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ गया। X is equal to minus fourteen minus four minus eighteen divide by two और y is equal to minus ten minus six minus sixteen divide by two. यहाँ पे आंसर लिखेंगे तो x is equal to आ गया माइनस एटीन बाई टू कितना होता है माइनस नाइन, और y is equal to minus sixteen by two कितना होता है माइनस एट। तो आपका आंसर आ गया। किसका निकाल रहे थे आप लोग, ये किसका निकाल रहे थे, p का निकाल रहे थे, बराबर। आप किसका वैल्यू निकाल रहे थे इस बार, p का वैल्यू, तो p का x कॉमा y जो हमने माना, इसके जो कोऑर्डिनेट्स आ गए वो आ गए minus nine comma minus eight. This is your final answer, इसका p coordinate. तो आपने दो वैल्यू निकाल लिया, q का निकाल लिया, p का निकाल लिया। देखो q का निकाल लिया, p का निकाल लिया, बचा है r। तो r निकालना है आपको, तो r भी इस q से लेके b तक को अगर मैं मापूं, खाली अगर मैं क्या लेता हूं दोस्तों, ये q और b लेता हूं, तो q और b में r इसका मिड पॉइंट है, क्योंकि इक्वल पार्ट है ना सब ये, तो q और b में r इसका मिड पॉइंट है, तो मिड पॉइंट फॉर्मूला यहां पे भी लगाऊंगा। तो अब मैं क्या कंसीडर करूंगा यहां पे, देखो ध्यान से, देखो लिखता हूं यहां पे मैं कंसीडर, अब क्या कंसीडर करूंगा मैं, अब कंसीडर करूंगा मैं ये Q, R और B, ठीक है। तो एक लाइन कंसीडर किया जिसमें ये Q बीच में R और ये B, ठीक है। तो इसमें मेरा ये हो जाएगा x1 comma y one, ये हो जाएगा x और y जो मुझे निकालना है, और ये हो जाएगा x2 comma y two, समझा। अब इसमें मैं वैल्यू डालूंगा फटाफट से और आंसर कैलकुलेट करता हूं। देखो ध्यान से क्या लगाएगा यहाँ पे, बाय मिड पॉइंट फॉर्मूला, ठीक है, बाय मिड पॉइंट फॉर्मूला क्या है मेरा, x is equal to x one plus x two divide by two और y is equal to y one plus y two divide by two. दिख रहा है ना, थोड़ा छोटा लिख रहा हूं मैं, लेकिन आपको नजर आ रहा होगा, यस दिख तो रहा है क्लियर, ध्यान से देखना, ठीक है। तो x का वैल्यू इस बार क्या है, सॉरी x1 का वैल्यू क्या है, x1 मेरे लिए q का वैल्यू है, q किधर है, q का वैल्यू x1 है, मतलब ये माइनस फोर, ठीक है। तो minus four plus x two मेरे लिए क्या है यहाँ पे, b का वैल्यू, तो b का वैल्यू x2 है मेरा, तो b किधर है, ठीक है, देखो b ये है, तो b का x2 लेना है, मतलब x लेना है, तो six divide by two comma y is equal to y one क्या है मेरे लिए, y one देखो y one मेरे लिए q का वैल्यू है, तो q किधर है, q का y one लेना है, मतलब q का y कितना है माइनस सिक्स, तो minus six plus y two मेरे लिए b का है, तो b का y two मतलब ये माइनस टू, ठीक है, तो हो गया माइनस टू और होल डिवाइडेड बाय टू। बस सॉल्व कर लो, आपका आंसर देखो आ गया, आ गया आपका आंसर, कितना इजीली आ गया। कौन सा कलर लूं, चलो ये कलर लेता हूँ। X is equal to minus four plus six कितना होता है, two divide by two, y is equal to minus six minus two कितना होता है, माइनस एट डिवाइड बाई टू। तो आपका आंसर आ गया x is equal to one, y is equal to minus four. ये किसका वैल्यू निकाल रहे थे आप लोग, ये r का वैल्यू निकाल रहे थे, तो r का x कॉमा y का जो कोऑर्डिनेट आपने निकाल लिया वो आ गया वन कॉमा माइनस फोर। ये आ गया आपका फाइनल आंसर, खत्म कहानी। तो तीनों जो पॉइंट पूछा था आपका, तीनों पॉइंट क्या पूछा था, फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ना, तो कोऑर्डिनेट्स क्या आ गया, ए का वैल्यू पता है आपको, पी का निकाल लिया अभी अभी, ये वाला, क्यू का निकाल लिया, आर का भी निकाल लिया, तो सबके कोऑर्डिनेट्स हमने निकाल लिए। तो पी का आ गया minus nine minus eight, Q का आ गया माइनस फोर माइनस सिक्स, और आपका फाइनली जो आपका कोऑर्डिनेट था उसका वैल्यू भी आ गया जो कि है वन कॉमा माइनस फोर। समझा समझा दोस्तों? तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 11। इतना बेहतरीन तरीके से कराया है कि आपको डर बिल्कुल नहीं लगेगा कि अगर ऐसे क्वेश्चंस आए। I know थोड़ा सा लेंथी है, थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगेगा, लेकिन आपका आंसर आएगा कितना इजी तरीके से। अब ये था चार सेगमेंट में डिवाइड करना, मतलब ये लाइन चार हिस्सों में डिवाइड है। वैसे ही एक लाइन अगर पांच हिस्सों में डिवाइड हो जाएगी तो बीच में तीन पॉइंट आ जाएंगे, चार पॉइंट आ जाएंगे बीच में, तो पांच हिस्सों में डिवाइड हो जाएगा, छह हिस्सों में डिवाइड हो जाएगा। तो ऐसे कई सारे क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन ज्यादातर एग्जामिनर को भी समझ में आता है कि ज्यादा टाइम नहीं मिलता है, तो ज्यादातर वो ये क्वेश्चंस देंगे, या तो इसके पहले वाला ट्राई सेक्शन वाला देंगे, या तो अगर एकदम हार्ड लेवल का आया तो पांच पॉइंट वाला आया, जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपके लिए। तो वो मैं आपके लिए होमवर्क के तौर पर छोड़ रहा हूँ, बहुत ईजी है, सॉल्व कर लेना, सेम इसी पैटर्न में सॉल्व करना है, बस आपके यहाँ पे एक और पॉइंट बढ़ जाएगा और कुछ नहीं, ठीक है। तो इसी के साथ आज का हमारा ये वीडियो समाप्त होता है और इसी के साथ हमारा ये जो प्रैक्टिस सेट नंबर 5.2 जो चल रहा था ये होता है कंप्लीट। अब इस चैप्टर में बस एक ही प्रैक्टिस सेट बचा है, उसका कॉन्सेप्ट समझेंगे, फिर उसका एक्सरसाइज यानी प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कर लेंगे अगले लेक्चर में और ये चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे। तो बस बने रहना हमारे साथ, प्यार दिखाते रहना। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। Thank you so much guys for watching this video. ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, और पहली बार अगर आए हो चैनल पे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.